स्टार्ट करते हैं प्रश्नावली 4.1 का नेक्स्ट लेक्चर। इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन को देख लिए हैं। ये 4.1 का ही नेक्स्ट लेक्चर है जिसमें हम लोग बचे हुए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दो में चार प्रश्न दिए हुए हैं। इसके पहले वाले में प्रश्नावली 4.1 के वन प्रश्न जो वन था उसमें कई पार्ट्स थे, उसको हल कर लिया गया है। तो लिखा हुआ है कि निम्न स्थितियों की द्विघात समीकरण के रूप में क्या करना है, व्यक्त करना है, निरूपित करना है। तो जो कंडीशन दी हुई है या जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसे हम लोग क्या करेंगे, द्विघात समीकरण के रूप में व्यक्त करेंगे। इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने ये चेक किया था कि वह क्वेश्चन द्विघात समीकरण है या नहीं। तो आइए, क्वेश्चन लिखा हुआ है कि एक आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 मीटर स्क्वायर है, क्षेत्रफल की लंबाई चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक है, हमें भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है, तो निरूपित करना है, कैसे होगा। तो देखिए गिवन है, क्वेश्चन देखते हैं कि क्या कह रहा है कि जो एक भूखंड का क्षेत्रफल जो दिया हुआ है वो क्षेत्रफल गिवन है आपका, क्षेत्रफल बराबर 528 मीटर स्क्वायर। अब देखिए और कंडीशन क्या दिया हुआ है कि लंबाई चौड़ाई से, तो मान लीजिए कि इस तरीके का भूखंड होगा आयतानुमा, तो ये लंबाई हो जाएगी और ये क्या हो जाएगा, चौड़ाई हो जाएगी, और ये दिया हुआ टोटल एरिया 528 मीटर स्क्वायर। क्लियर है। इस कंडीशन के अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, इसे द्विघात समीकरण के रूप में व्यक्त करना है। तो हम मान लेते हैं कि माना चौड़ाई बराबर, माना चौड़ाई बराबर x, चौड़ाई कितनी हो गई, x हो गई। तो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या कह रहा है कि लंबाई चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक है, तो प्रश्नानुसार लंबाई बराबर two x plus one. Clear है। और आयत का क्षेत्रफल पता है क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल। ठीक है, तो लंबाई कितनी है, टू एक्स प्लस वन, चौड़ाई आपने मान लिया है एक्स बराबर 528। इसका मल्टीप्लाई करिए क्या हो जाएगा, two x square plus x बराबर 528। देन 528 को शिफ्ट कर लीजिए तो two x square plus x minus पाँच सौ अट्ठाईस बराबर जीरो। ये देखिए ये क्वेश्चन हमारा द्विघात समीकरण के रूप में क्या हो गया, व्यक्त हो गया। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम लोग क्या कर लिए हैं, हल कर लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरे का पहला हो गया, दूसरे का दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306 है, तो हमें पूर्णांक ज्ञात करना है, यानी कि हमें इस इक्वेशन को द्विघात के रूप में व्यक्त करना है। अगर उसको सॉल्व करना होगा तो हम लोग उसको देखेंगे कि कौन-कौन से मेथड से सॉल्व होते हैं। वो आपका सॉल्यूशन जो होगा वो 4.2 से स्टार्ट है। बस इस वाले प्रश्नावली में इसको क्या बनाना है, द्विघात के रूप में बनाना है। आइए सॉल्यूशन देखते हैं कि धनात्मक पूर्णांक की बात करता है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक, यानी कि हम मान लेते हैं कि माना पहली धनात्मक पूर्णांक या धनात्मक संख्या ले लीजिए, धनात्मक पूर्णांक या पहली पूर्णांक बराबर x, ठीक है। तो अब धनात्मक क्रमागत दिया हुआ है तो दूसरी जो पूर्णांक होगी, दूसरी पूर्णांक संख्या जो होगी वो क्या हो जाएगी, x प्लस वन। क्लियर है, धनात्मक दिया हुआ है तो पहली हमने मान लिया कि पहली पूर्णांक कितनी है, x है, और दूसरी पूर्णांक कितनी हो जाएगी, x प्लस वन। और प्रश्नानुसार दिया हुआ है, प्रश्नानुसार कि इन दोनों संख्या का गुणनफल यानी कि x और x प्लस वन बराबर तीन सौ छः। क्लियर है, x ब्रैकेट में x प्लस वन बराबर तीन सौ छः, तो then मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, x स्क्वायर प्लस x बराबर तीन सौ छः, तीन सौ छः को लेफ्ट साइड में शिफ्ट करिए तो क्या हो जाएगा, x square plus x minus तीन सौ छः बराबर जीरो। यानी कि इस तरीके से हम लोग दो क्रमागत पूर्णांकों का जो समीकरण होगा वो प्रश्नानुसार वो ये बनेगा x square plus x minus तीन सौ छः बराबर जीरो। ये हमारा क्या बन जाएगा, द्विघात समीकरण। देखिए हम इससे पहले ही बता दिए हैं आपको कि द्विघात समीकरण क्या होता है, जो x के पावर में क्या हो, टू हो, लेकिन स्टैंडर्ड माना जाता है कि x square plus b x plus c बराबर जीरो। अगर यहाँ से कंपेयर करेंगे तो आप कंपेयर कर सकते हैं, तो वो तो आगे की बात है कि a बराबर क्या हो जाएगा, a बराबर वन हो गया, b बराबर क्या हो गया, वन हो गया, और c बराबर क्या हो गया, माइनस तीन सौ छः। तो ये तो कंपेयर करने के बाद होती है, लेकिन ये हमारा क्या है, द्विघात समीकरण है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। लिखा हुआ है कि रोहन की माँ उससे 26 वर्ष क्या है, बड़ी है, उनकी आयु का गुणनफल अब से तीन वर्ष पश्चात 360 हो जाएगी। तो हमें रोहन की वर्तमान आयु यानी जब उसको सॉल्व करेंगे द्विघात समीकरण तो हमें उसकी रोहन की और रोहन की माँ की उम्र का पता चल जाएगा, लेकिन हमें इसमें सिर्फ द्विघात समीकरण को ही रिप्रेजेंट करना है। तो यहाँ से हम लोग सोल्यूशन देखते हैं कि सोल्यूशन देखते हैं, लिख लिए। अब मान लेते हैं कि माना रोहन की रोहन की वर्तमान आयु या आयु बराबर x वर्ष। तो अब देखिए रोहन की अगर x हो गई तो उसकी जो माँ है वो कितनी वर्ष अधिक है, 26 वर्ष अधिक है। तो यहाँ से हो जाएगा कि रोहन की माँ की आयु जो हो जाएगी वो हो जाएगी x प्लस छब्बीस। क्लियर है, ये तो इतने के अकॉर्डिंग होंगे। अब क्या कह रहा है कि तीन वर्ष पश्चात यानी तीन वर्ष बाद, जब तीन वर्ष बाद की बात करते हैं, तीन वर्ष तीन वर्ष बाद की बात करते हैं तो देखिए पहले माइनस हो जाएगा, बाद में क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो जब तीन वर्ष बाद क्या हो जाएगा, देखिए ये अगर अगर हम इस समय 25 वर्ष के हैं तो तीन वर्ष बाद क्या हो जाएँगे, 28, यानी हमने तीन क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा कि अगर रोहन एक्स वर्ष का है तो तीन वर्ष बाद क्या हो जाएगा, रोहन की जो आयु होगी वो क्या हो जाएगी, एक्स प्लस थ्री। क्लियर है। और तीन वर्ष बाद अगर इसकी आयु बढ़ेगी तो इसकी माँ की भी आयु बढ़ेगी, तो क्या हो जाएगा, रोहन की माँ की आयु कितनी हो जाएगी, देखिए तीन वर्ष बाद है, कितनी हो जाएगी, x प्लस ट्वेंटी सिक्स थी और प्लस तीन इसमें क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो x प्लस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस हो जाएगा x प्लस ट्वेंटी नाइन। अब देखिए प्रश्नानुसार क्या कह रहा है, प्रश्नानुसार इन दोनों का गुणनफल तीन वर्ष बाद आयु का गुणनफल कितना है, 360। तो कर लेते हैं, तो गुणनफल क्या हो जाएगा, x प्लस थ्री और x प्लस ट्वेंटी नाइन बराबर तीन सौ साठ। क्लियर है, 360। तो यहाँ से हम लोग देखते हैं, गुणा कर लेते हैं, x का x में, देन x का 29 में क्या हो जाएगा, x स्क्वायर, दिख रहा है, यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पर इस तरीके से क्या हो जाएगा, x square plus twenty nine x plus three x plus then three का ट्वेंटी नाइन में मल्टीप्लाई होगा तो क्या हुआ, नौ त्रिक सत्ताईस का सात, दो तीन का छः सात आठ, एट्टी सेवन बराबर तीन सौ साठ। क्लियर है। अब इसके आगे देखते हैं क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस, ये देखिए यहाँ पे क्या है, उनतीस है प्लस में, यहाँ पे भी प्लस में, तो उनतीस तीस इकतीस बत्तीस यहाँ पे जाएगा thirty two x plus eighty seven minus तीन सौ साठ बराबर जीरो। अब देखिए ये इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ पे सॉल्व करते हैं क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस एक्स माइनस, अब इसमें घटा जाएगा क्या बचेगा, यहाँ पर 360 में से घटा लेंगे तो सात बचेगा, यहाँ पर तीन बचेगा, देन यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक सिर्फ पाँच हो जाएगा, पंद्रह, तो यहाँ बचेगा सात और दो बराबर जीरो। तो ये हमारा द्विघात समीकरण के रूप में क्या हो जाएगा, व्यक्त हो जाएगा, यानी कि इस प्रश्न के अनुसार हम लोग ये समीकरण बनाएँगे। अब देखिए अगर इसमें आयु पूछता है तो इस समीकरण को अगर आगे हम हल करेंगे, सॉल्व करेंगे अलग अलग विधि से, गुणनखंड विधि से, पूर्ण वर्ग विधि से या श्रीधराचार्य नियम से, तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी और जो x की वैल्यू है ये किसकी है, रोहन की आयु है। लेकिन हमें इसमें सिर्फ और सिर्फ इस क्वेश्चन के आधार पर द्विघात समीकरण के रूप में क्या करना है, व्यक्त करना है। ओके, अब देखिए या 4.1 का ये लास्ट क्वेश्चन है, लिखा हुआ है कि एक रेलगाड़ी 480 किलोमीटर की दूरी समान चाल से क्या करती है, तय करती है। यदि इसकी चाल 8 किलोमीटर पर आवर कम होती तो वह उसी दूरी को तय करने में क्या लेती, 3 घंटा अधिक समय लेती। तो सॉल्व करते हैं इसको, तो मान लेते हैं कि माना, सॉल्यूशन देखिए कि माना रेलगाड़ी की चाल जो है वो x किलोमीटर पर हावर है। तो अब देखिए जो दूरी दिया हुआ है, दूरी क्या हुआ है, 480 किलोमीटर दिया हुआ है। तो सबको पता है कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। चाल बराबर क्या हो गया, दूरी बटे समय। तो यहाँ पर चाल दिया हुआ है, दूरी दिया हुआ तो समय निकालना है, तो क्या हो जाएगा, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो अब देखिए अगर x किलोमीटर के हिसाब से रेलगाड़ी चल रही है तो कितना समय लेगा, मान लीजिए टी वन समय ले रहा है तो कितना, 480 बटे एक्स, चाल कितना है, एक्स है। अब प्रश्न के अनुसार क्या कह रहा है यहाँ पर समझिए कि अगर उसकी चाल कम कर दी जाए, जब चाल कम करेंगे तो लगा समय यानी कि टी टू, यानी कि यहाँ से हम लिख सकते हैं कि 8 किलोमीटर पर हावर, चाल 8 किलोमीटर पर हावर कम करने पर लगा समय, इस समय को हम टी टू दिखा देते हैं और इसी दूरी को तो कितना हो जाएगा 480 बटे एक्स माइनस एट। अब कह रहा है कि इसमें लगा समय और इसमें लगा समय, यानी कि 8 किलोमीटर की स्पीड कम कर देने के बाद लगा समय और x की स्पीड से लगा समय का जो दोनों का अंतर है वो कितना है, 3 घंटे का है। तो हम सॉल्व कर सकते हैं कि प्रश्नानुसार क्या कह रहा है कि T two minus T one बराबर three, T two minus T one बराबर थ्री। तो टी टू कितना है, आठ सौ, चार सौ अस्सी बटे एक्स माइनस एट माइनस चार सौ अस्सी बटे एक्स बराबर थ्री। एलसीएम लेके सॉल्व करते हैं इसको, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक्स, एक्स माइनस एट बराबर थ्री और यहाँ पर हो जाएगा चार सौ अस्सी एक्स माइनस चार सौ अस्सी एक्स माइनस एट। क्लियर है, मल्टीप्लाई कर लीजिए यहाँ से, तो चार सौ अस्सी एक्स माइनस चार सौ अस्सी एक्स माइनस माइनस प्लस चार सौ अस्सी इंटू एट बराबर, इसका मल्टीप्लाई इधर होगा तो three x x minus eight. Clear है। तो यहाँ से सॉल्व देखिए, ये प्लस में ये माइनस में दोनों कैंसिल हो जाएंगे। अगर 480 में अब क्या करेंगे हम लोग, 480 में 8 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा जीरो चौंसठ का चार बत्तीस और फिर अड़तीस हो जाएगा यहाँ पर अड़तीस सौ चालीस, अड़तीस सौ चालीस बराबर यहाँ हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस आठ थ्री के चौबीस एक्स। क्लियर है, आठ थ्री के चौबीस एक्स। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर लेंगे, इसको इधर शिफ्ट ले जाएंगे तो बन जाएगा यहाँ से क्वेश्चन देखिएगा, यहीं पे लिख, यहाँ पे लिख देते हैं, क्या हो जाएगा three x square minus twenty four x minus three eight four zero बराबर जीरो। ये देखिए हमारा द्विघात समीकरण के रूप में ये क्वेश्चन हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग प्रश्नावली 4.1 के सभी क्वेश्चन को क्या कर लिए हैं, सॉल्व कर लिए हैं। आप प्रॉपर तरीके से नोट्स बनाइए, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए। Okay, thank you.